चलिए, आज सुनते हैं गोरिया और बंदर की कहानी। एक बार की बात है, एक जंगल के किसी घने पेड़ पर एक गोरिया का जोड़ा रहता था। वो उस पेड़ पर अपना घोंसला बनाकर अपना गुजारा करते थे। बेचारे दोनों खुशी खुशी अपना जीवन बिता रहे थे। फिर आया सर्दियों का मौसम। इस बार बहुत ही कड़क ठंड पड़ने लगी। ठंड से बचने के लिए एक दिन कुछ बंदर उस पेड़ के नीचे ठिठुरते हुए पहुँच गए। तेज ठंडी हवाओं से सभी बंदर कांप रहे थे और बहुत परेशान थे। पेड़ के नीचे बैठने के बाद वो आपस में बात करने लगे कि काश कहीं से आग सेकने को मिल जाती तो ठंड दूर हो जाती। उसी बीच एक बंदर की नज़र पास में पड़ी सूखी पत्तियों पर पड़ी। उसने दूसरे बंदर से कहा, चलो, इन सूखी पत्तियों को इकट्ठा करके चलाते हैं। उन बंदरों ने पत्तियों को एक जगह इकट्ठा किया और उन्हें जलाने का उपाय सोचने लगे। ये सब पेड़ पर बैठी गोरिया देख रही थी। ये सब देखकर उससे रहा नहीं गया।